16 साल की लड़की के बाल पकड़कर सड़क पर घसीटना और चाकू मारना, क्या यही है सिरफिरे आशिकों की कहानी? जैसलमेर में सड़क पर एक नाबालिग लड़की को घसीटा गया, उसे चाकू मारा गया और बालों से पकड़कर चलाया गया। ये किस्सा किसी के मन में भी घृणा और नफरत पैदा कर सकता है। जैसलमेर कहने को तो एक बड़ा शहर है, लेकिन उसे बहुत डेवलप मानना शायद हमारी गलती होगी। नहीं नहीं, मैं इसलिए नहीं कह रहा हूं कि वहां इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है या कोई और बात, बल्कि ऐसा तो मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि हाल ही में 16 साल की लड़की को सड़क पर घसीटा गया और चाकू से उसके ऊपर हमला किया गया और लोग सिर्फ देखते रहे। ये मामला जैसलमेर का है, जहां पर किसी सिरफिरे की बात न मानने का ये नतीजा निकला है। जिस लड़की पर हमला किया गया वो अभी अस्पताल में एडमिट है और उसकी हालत अभी ठीक नहीं है। विक्टिम नाबालिग थी और इसलिए उसकी पहचान छुपाई गई है, पर जिसने ये हमला किया वो अधेड़ उम्र का व्यक्ति था। ये मामला दिखाता है कि सिरफिरे आशिकों की असल में क्या हालत होती है। जैसलमेर का ये वायरल वीडियो अपनी कहानी खुद कहता है। ये वीडियो आपत्तिजनक है, इसलिए इस story में लगाया नहीं जा सकता है। ओमकार तिवारी उर्फ मनोज ने अपनी दुकान में काम करने वाली लड़की के साथ ये हरकत की थी। रिपोर्ट्स के मुताबिक ओमकार तिवारी ने गुस्से में उस लड़की को इसलिए मारा क्योंकि उस लड़की की मां ने ओमकार के साथ उसकी शादी करने से मना कर दिया था। इसे एकतरफा प्यार का मामला कहा जा रहा है। हालांकि कुछ रिपोर्ट्स ये भी कह रही हैं कि लड़की ने असल में पैसे उधार ले रखे थे और फिर जॉब छोड़ दी। मामला चाहे जो भी हो, इस तरह से एक नाबालिग लड़की को सड़क पर घसीटना और उसे घायल करना गलत है। ओमकार को पुलिस ने अपनी हिरासत में ले लिया और उसे भी सड़क पर परेड कर थाने ले जाया गया। पुलिस के मुताबिक उसके साथ वैसा सलूक किया गया जैसा उसने लड़की के साथ किया था। कुछ व्हाट्सएप रिपोर्ट्स इसे कम्युनल एंगल देने की कोशिश कर रही थी, लेकिन ऐसा नहीं है। पुलिस के मुताबिक दोनों ही पक्ष एक ही धर्म के थे। ये मामला शनिवार रात का है और जब विक्टिम के परिवार वालों ने शिकायत की तब ओमकार को गिरफ्तार किया गया। ये वीडियो किसने वायरल किया उसके बारे में कोई जानकारी नहीं है, लेकिन इतना साफ दिख रहा है कि उस लड़की की मदद के लिए कोई सामने नहीं आ रहा है। ओमकार बहुत ही आसानी से अपने हाथ में हथियार को रखा है और दूसरे हाथ से उस बच्ची को घसीट रहा है। कब तक सिरफिरे आशिकों को किया जाएगा बर्दाश्त? इस तरह की घटनाएं जहां कोई स्टॉकर किसी लड़की की हत्या कर देता है, कहीं कोई लिव इन पार्टनर को मारकर उसके टुकड़े कर देता है, कोई अपनी गर्लफ्रेंड का गला दबा देता है तो कोई एसिड फेंक कर लड़की की शक्ल बिगाड़ने की कोशिश करता है। अगर आप गूगल करेगी तो ऐसे कई मामले सामने आ जाएंगे जहां पर सिरफिरे आशिक अपनी सनक का परिचय दे देते हैं। भारत जैसे देश में बहुत ज़्यादा नहीं बल्कि एक हफ्ते एक दिन का टाइम निकालकर ऐसी कहानी या वीडियो जरूर देखें तो आप पाएंगी कि कितनी जगह लड़कियों पर अत्याचार किया गया है और आशिकों की फौज प्यार के नाम पर क्या क्या कर रही है।
ये कैसा प्यार है जो जान का दुश्मन बन जाता है? क्या आपको नहीं लगता कि इसके खिलाफ कोई कानून होना चाहिए जो इस तरह की आशिकी का भूत उतार सके? इस तरह के बढ़ते हुए किस्से बताते हैं कि आखिर कहीं ना कहीं हमारे समाज और प्रशासन में कमी है जो लड़कियों को ऐसी चीजें झेलनी पड़ती हैं। ये शर्मनाक है कि बतौर समाज हम अपनी बेटियों की रक्षा करने में समर्थ नहीं हैं। आपका इस मामले में क्या ख्याल है? अपनी राय हमें नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में बताएं।